C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। अपनी संख्याओं की जानकारी। पृष्ठ पंद्रह। जोड़, घटा, गुणा और भाग पर हम अनेक प्रश्न कर चुके हैं। यहाँ हम ऐसे कुछ और प्रश्न करेंगे। प्रारंभ करने से पहले निम्नलिखित उदाहरणों को देखिए तथा प्रश्नों के विश्लेषण का अनुसरण कीजिए और देखिए कि इन्हें किस प्रकार हल किया गया है। उदाहरण एक। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में सुंदर नगर की जनसंख्या दो लाख पैंतीस हजार चार सौ इकहत्तर थी। वर्ष 2001 में पता चला कि जनसंख्या में बहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन की वृद्धि हो गई। वर्ष 2001 में इस शहर की जनसंख्या क्या थी? हल। 2001 में इस शहर की जनसंख्या बराबर उन्नीस सौ इक्यानवे में जनसंख्या जमा जनसंख्या में वृद्धि बराबर दो लाख पैंतीस हजार चार सौ इकहत्तर जमा बहत्तर हजार नौ सौ अट्ठानवे। अब दो लाख पैंतीस हजार चार सौ इकहत्तर जमा बहत्तर हजार नौ सौ अट्ठानवे का जोड़ हुआ तीन लाख आठ हजार चार सौ उनतीस। सलमा ने इन संख्याओं को इस प्रकार जोड़ा। दो लाख पैंतीस हजार चार सौ इकहत्तर बराबर दो लाख जमा पैंतीस हजार जमा चार सौ इकहत्तर, बहत्तर हजार नौ सौ अट्ठानवे बराबर बहत्तर हजार जमा नौ सौ अट्ठानवे और फिर दो लाख जमा एक लाख सात हजार जमा एक हजार चार सौ उनतीस बराबर तीन लाख आठ हजार चार सौ उनतीस तथा मेरी ने इस जोड़ को इस प्रकार किया। दो लाख जमा पैंतीस हजार जमा चार सौ जमा इकहत्तर जमा बहत्तर हजार जमा नौ सौ जमा अट्ठानवे बराबर तीन लाख आठ हजार चार सौ उनतीस। पृष्ठ सोलह। उत्तर 2001 में शहर की जनसंख्या तीन लाख आठ हजार चार सौ उनतीस थी। तीनों विधियाँ सही हैं। उदाहरण दो। किसी राज्य में वर्ष 2002-2003 में सात लाख तैंतालीस हजार साइकिलें बेची गईं। वर्ष 2003-4 में बेची गई साइकिलों की संख्या आठ लाख एक सौ थी। किस वर्ष में अधिक साइकिलें बेची गईं और कितनी अधिक बेची गईं? हल।
स्पष्ट है कि संख्या आठ लाख एक सौ संख्या सात लाख तैंतालीस हज़ार से अधिक है। अतः उस राज्य में वर्ष 2003-4 में वर्ष 2002-3 से अधिक साइकिलें बेची गईं। अब आठ लाख एक सौ घटा सात लाख तैंतालीस हज़ार हुआ सत्तावन हज़ार एक सौ। जोड़कर उत्तर की जाँच कीजिए। सात लाख तैंतालीस हज़ार जमा सत्तावन हज़ार एक सौ हुए आठ लाख एक सौ, यानी उत्तर सही है। क्या आप इसे करने के और भी तरीके सोच सकते हैं? उत्तर, वर्ष 2003-4 में सत्तावन हज़ार एक सौ साइकिलें अधिक बेची गईं। उदाहरण तीन, एक शहर में समाचार पत्र प्रतिदिन छपता है। एक प्रति में बारह पृष्ठ होते हैं। प्रतिदिन इस समाचार पत्र की ग्यारह हज़ार नौ सौ अस्सी प्रतियाँ छपती हैं। प्रतिदिन सभी प्रतियों के लिए कितने पृष्ठ छपते हैं? हल, प्रत्येक प्रति में बारह पृष्ठ हैं। अतः ग्यारह हज़ार नौ सौ अस्सी प्रतियों में बारह गुणा ग्यारह हज़ार नौ सौ अस्सी पृष्ठ होंगे। ये संख्या क्या होगी? एक लाख से अधिक या कम? अब ग्यारह हज़ार नौ सौ अस्सी गुणा बारह हुआ तेईस हज़ार नौ सौ साठ जमा एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ हुआ एक लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ साठ। उत्तर, प्रतिदिन सभी प्रतियों के लिए एक लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ साठ पृष्ठ छपते हैं। पृष्ठ सत्रह। उदाहरण चार। अभ्यास पुस्तिकाएँ बनाने के लिए कागज़ की पिछहत्तर हज़ार शीट उपलब्ध हैं। प्रत्येक शीट से अभ्यास पुस्तिका के आठ पृष्ठ बनते हैं। प्रत्येक अभ्यास पुस्तिका में दो सौ पृष्ठ हैं। उपलब्ध कागज़ से कितनी अभ्यास पुस्तिकाएँ बनाई जा सकती हैं? हल। प्रत्येक शीट से आठ पृष्ठ बनते हैं। अतः पिछहत्तर हज़ार शीटों से आठ गुणा पिछहत्तर हज़ार पृष्ठ बनेंगे। पिछहत्तर हज़ार गुणा आठ हुआ छह लाख। इस प्रकार अभ्यास पुस्तिका बनाने के लिए छह लाख पृष्ठ उपलब्ध हैं। अब 200 पृष्ठों से एक अभ्यास पुस्तिका बनती है। अतः छह लाख पृष्ठों से छह लाख भाग दो सौ अभ्यास पुस्तिकाएँ बनेंगी। अब छह लाख भाग दो सौ हुआ तीन हज़ार। उत्तर, तीन हज़ार अभ्यास पुस्तिकाएँ। प्रश्नावली एक दशमलव दो।
एक, किसी स्कूल में चार दिन के लिए एक पुस्तक प्रदर्शनी आयोजित की गई। पहले, दूसरे, तीसरे और अंतिम दिन खिड़की पर क्रमशः एक हज़ार चौरानवे, एक हज़ार आठ सौ बारह, दो हज़ार पचास और दो हज़ार सात सौ इक्यावन टिकट बेचे गए। इन चार दिनों में बेचे गए टिकटों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। दो, शेखर एक प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी है। वो टेस्ट मैचों में अब तक 6980 रन बना चुका है। वो 10000 रन पूरे करना चाहता है। उसे कितने और रनों की आवश्यकता है? तीन, एक चुनाव में सफल प्रत्याशी ने पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ मत प्राप्त किए, जबकि उसके निकटतम प्रतिद्वंद्वी ने तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ मत प्राप्त किए। सफल प्रत्याशी ने चुनाव कितने मतों से जीता? चार, कीर्ति बुक स्टोर ने जून के प्रथम सप्ताह में दो लाख पिचासी हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये मूल्य की पुस्तकें बेचीं। इसी माह के दूसरे सप्ताह में चार लाख सात सौ अड़सठ रुपये मूल्य की पुस्तकें बेची गईं। दोनों सप्ताहों में कुल मिलाकर कितनी बिक्री हुई? किस सप्ताह में बिक्री अधिक हुई और कितनी अधिक? पाँच, अंकों छह, दो, सात, चार और तीन में से प्रत्येक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए पाँच अंकों की बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। छह, एक मशीन औसतन एक दिन में 2825 पेंच बनाती है। जनवरी 2006 में उस मशीन ने कितने पेंच बनाए? पृष्ठ 18। सात, एक व्यापारी के पास अठहत्तर हजार पाँच सौ बावन रुपए थे। उसने 40 रेडियो खरीदने का ऑर्डर दिया तथा प्रत्येक रेडियो का मूल्य बारह सौ रुपये था। इस खरीदारी के बाद उसके पास कितनी धनराशि शेष रह जाएगी? आठ, एक विद्यार्थी ने सात दो तीन छह को पाँच छह के स्थान पर छह पाँच से गुणा कर दिया। उसका उत्तर सही उत्तर से कितना अधिक था? संकेत, दोनों गुणा करना आवश्यक नहीं। नौ, एक कमीज सीने के लिए दो Meter पंद्रह Centimeter कपड़े की आवश्यकता है। चालीस Meter कपड़े में से कितनी कमीजें सी जा सकती हैं और कितना कपड़ा शेष बच जाएगा? दस, दवाइयों को बक्सों में भरा गया है और ऐसे प्रत्येक बक्से का भार चार किलोग्राम पाँच सौ Gram है। एक वैन में जो 800 किलोग्राम से अधिक का भार नहीं ले जा सकती, ऐसे कितने बक्से लादे जा सकते हैं?
ग्यारह। एक स्कूल और किसी विद्यार्थी के घर के बीच की दूरी एक Kilometer आठ सौ पिछहत्तर Meter है। प्रत्येक दिन यह दूरी दो बार तय की जाती है। छह दिन में उस विद्यार्थी द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। बारह। एक बर्तन में चार Litre पाँच सौ मिलीलीटर दही है। पच्चीस मिलीलीटर धारिता वाले कितने गिलासों में इसे भरा जा सकता है? एक दशमलव तीन दशमलव एक। Akalan. समाचार। एक। भारत और पाकिस्तान के बीच हुए एक हॉकी मैच को, जिसे स्टेडियम में लगभग इक्यावन हज़ार दर्शकों ने देखा और विश्व भर में 40 मिलियन लोगों ने टेलीविज़न पर देखा, हार जीत का फैसला न हो सका। दो, भारत और बांग्लादेश के तटवर्तीय क्षेत्रों में आए एक चक्रवाती तूफ़ान में लगभग 2000 व्यक्तियों की मृत्यु हो गई और 50,000 से अधिक घायल हुए। तीन, रेलवे द्वारा प्रतिदिन तिरसठ हज़ार Kilometer से अधिक रेल पथ पर तेरह मिलियन से अधिक यात्री यात्रा करते हैं। क्या हम विश्वास के साथ कह सकते हैं कि इन समाचारों में जितने व्यक्ति कहे गए हैं, वहाँ ठीक उतने ही व्यक्ति थे? उदाहरणार्थ, एक में क्या स्टेडियम में ठीक इक्यावन हज़ार दर्शक थे? अथवा क्या टेलीविज़न पर ठीक चालीस मिलियन लोगों ने मैच देखा? स्पष्टतः नहीं। शब्द लगभग स्वयं यह दर्शाता है कि व्यक्तियों की संख्याएँ इन संख्याओं के निकटतम थीं। स्पष्ट रूप से इक्यावन हज़ार संख्याओं, पचास हज़ार आठ सौ या इक्यावन हज़ार तीन सौ में से कोई भी संख्या हो सकती है, परंतु सत्तर हज़ार नहीं होगी। इसी प्रकार चालीस मिलियन का अर्थ उनतालीस मिलियन से बहुत अधिक और इकतालीस मिलियन से कुछ कम हो सकता है, परंतु निश्चय ही इसका अर्थ पचास मिलियन नहीं है। पृष्ठ उन्नीस। इसी प्रकार भारतीय रेलवे द्वारा यात्रा करने वाले यात्रियों की वास्तविक संख्या दी हुई संख्या के बराबर नहीं हो सकती है, परंतु इससे कुछ अधिक या कम हो सकती है। इन उदाहरणों में दी गई संख्याओं को ठीक-ठीक गिनकर या यथार्थ रूप से नहीं लिखा गया है, बल्कि ये उस संख्या के बारे में अनुमान देने वाले Akalan यानी एस्टिमेट हैं। चर्चा कीजिए कि इनसे क्या सुझाव मिलते हैं। हम सन्निकट यानी अप्रॉक्सीमेट मान कहाँ निकालते हैं। अपने घर पर होने वाले एक बड़े उत्सव की कल्पना कीजिए। पहला काम जो आप करेंगे वो ये होगा कि आप ये पता करेंगे कि आपके घर पर लगभग कितने मेहमान आ सकते हैं। क्या आप मेहमानों की ठीक यानी एग्जैक्ट संख्या का विचार लेकर प्रारंभ कर सकते हैं? व्यवहारिक रूप से यह असंभव है।
हमारे देश के वित्त मंत्री प्रतिवर्ष बजट पेश करते हैं। मंत्री महोदय शिक्षा मद के अंतर्गत कुछ राशि का प्रावधान रखते हैं। क्या ये राशि यथार्थ रूप से सही होगी? ये उस वर्ष देश में शिक्षा पर व्यय होने वाली आवश्यक धनराशि का केवल एक विवेक संगत अच्छा अनुमान या Akalan यानी एस्टिमेट हो सकता है। उन स्थितियों के बारे में सोचिए जहाँ आपको ठीक-ठीक संख्याओं की आवश्यकता पड़ती है तथा इनकी उन स्थितियों से तुलना कीजिए जहाँ आप केवल एक सन्निकट आकलित यानी एस्टिमेटेड संख्या से ही काम चला लेते हैं। ऐसी स्थितियों के तीन उदाहरण दीजिए। एक दशमलव तीन दशमलव दो। सन्निकटन द्वारा निकटतम दहाई तक Akalan. इस चित्र को देखिए। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें दो सौ उनसठ से 271 तक की संख्याएँ अपने-अपने बक्से में हैं और कुछ संख्याओं के ऊपर हम झंडे देख रहे हैं। ए, ज्ञात कीजिए कि कौन से झंडे 270 की तुलना में 260 के अधिक समीप हैं। बी, ज्ञात कीजिए कि कौन से झंडे 260 की तुलना में 270 के अधिक समीप हैं। पटरी की संख्याओं 10, 17 और 20 के स्थानों को देखिए। यहाँ नीचे एक पटरी दी गई है जहाँ 1 से 30 तक की संख्याएँ सामने नजर आ रही हैं। बीच में एक झंडा लगा है। पटरी की संख्याओं 10, 17 और 20 के स्थानों को देखिए। क्या संख्या 17 है संख्या 10 के अधिक निकट है या 20 के? 17 और 20 के बीच का रिक्त स्थान 17 और 10 के बीच के रिक्त स्थान की तुलना में कम है, इसलिए हम 17 को निकटतम दहाई तक 20 के रूप में सन्निकटित करते हैं। अब 12 को लीजिए। ये भी 10 और 20 के बीच स्थित है, परंतु 12 संख्या 20 की तुलना में 10 से अधिक निकट है, इसलिए हम 12 को निकटतम दहाई तक 10 के रूप में सन्निकटित करते हैं। आप 76 को निकटतम दहाई तक किस प्रकार सन्निकटित करेंगे? क्या ये 80 नहीं है? पृष्ठ 20। हम देखते हैं कि संख्याएँ 1, 2, 3 और 4 संख्या 10 की तुलना में संख्या 0 के अधिक निकट हैं, इसलिए हम इन्हें 0 के रूप में सन्निकटित करते हैं। संख्याएँ 6, 7, 8 और 9 संख्या 10 के अधिक निकट हैं, इसलिए हम इन्हें 10 के रूप में सन्निकटित करते हैं। संख्या 5 संख्याओं 0 और 10 से बराबर की दूरी पर है। यह सामान्य परिपाटी है कि इसे 10 के रूप में सन्निकटित किया जाता है।
प्रयास कीजिए। इन संख्याओं को निकटतम दहाई तक सन्निकटित कीजिए। अट्ठाईस, बत्तीस, बावन, इकतालीस, उनतालीस, अड़तालीस, चौंसठ, उनसठ, निन्यानवे, दो सौ पंद्रह, एक हज़ार चार सौ तिरपन, दो हज़ार नौ सौ छत्तीस। एक दशमलव तीन दशमलव तीन। सन्निकटन द्वारा निकटतम सैकड़े तक Akalan. Sankhya 410 Sankhya 400 के अधिक निकट है या 500 के अधिक निकट है। 410 Sankhya 400 के अधिक निकट यानी समीप है, इसलिए इसे निकटतम 100 तक 400 के रूप में सन्निकटित किया जाता है। Sankhya आठ सौ नवासी संख्याओं 800 और 900 के बीच में है। यह 900 के अधिक निकट है, इसलिए इसे निकटतम 100 तक 900 के रूप में सन्निकटित किया जाता है। संख्याएँ एक से उनचास, Sankhya 100 की तुलना में Sankhya शून्य के अधिक निकट हैं, इसलिए इन्हें शून्य के रूप में सन्निकटित किया जाता है। इक्यावन से निन्यानवे तक की संख्याएँ शून्य की तुलना में 100 से अधिक निकट हैं, इसलिए इन्हें 100 के रूप में सन्निकटित किया जाता है। Sankhya 50 संख्याओं शून्य और 100 से बराबर दूरी पर है। सामान्य परिपाटी के अनुसार इसे 100 के रूप में सन्निकटित किया जाता है। जाँच कीजिए कि निम्नलिखित सन्निकटन सैकड़े तक सही है या नहीं। आठ सौ इकतालीस, आठ सौ, नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस, नौ हज़ार पाँच सौ, उनतालीस हज़ार सात सौ तीस, उनतालीस हज़ार सात सौ, दो हज़ार पाँच सौ छियालीस, दो हज़ार पाँच सौ, दो सौ छियासी, तीन सौ, पाँच हज़ार सात सौ पचास, पाँच हज़ार आठ सौ, एक सौ अड़सठ, दो सौ, एक सौ उनचास, सौ, नौ हज़ार आठ सौ सत्तर, नौ हज़ार आठ सौ। उन्हें सही कीजिए जो गलत हैं। एक दशमलव तीन दशमलव चार। सन्निकटन द्वारा निकटतम हज़ार तक Akalan. हम जानते हैं कि एक से चार सौ निन्यानवे तक की संख्याएँ एक हज़ार की तुलना में शून्य के अधिक निकट हैं, इसलिए इन्हें शून्य के रूप में सन्निकटित करते हैं। 501 से 999 तक की संख्याएँ शून्य की तुलना में एक हज़ार के अधिक निकट हैं, इसलिए इन्हें एक हज़ार के रूप में सन्निकटित किया जाता है। Sankhya 500 को भी एक हज़ार के रूप में सन्निकटित किया जाता है।
निम्नलिखित सन्निकटनों की जाँच कीजिए और उन्हें सही कीजिए जो गलत हैं। दो हज़ार पाँच सौ तिहत्तर, तीन हज़ार, तिरपन हज़ार पाँच सौ बावन, तिरपन हज़ार, छः हज़ार चार सौ चार, छः हज़ार, पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस, पैंसठ हज़ार, सात हज़ार आठ सौ पाँच, सात हज़ार, तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे, चार हज़ार। पृष्ठ इक्कीस। प्रयास कीजिए। दी हुई संख्या को निकटतम दहाई, सौ, हज़ार और दस हज़ार तक सन्निकटित कीजिए। दी हुई संख्या पिछहत्तर हज़ार आठ सौ सैतालीस। निम्न के निकटतम दहाई, सौ, हज़ार, दस हज़ार। सन्निकटित रूप डैश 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 डैश। एक दशमलव तीन दशमलव पाँच। संख्या संक्रियाओं के परिणामों का Akalan. हम संख्याओं को किस प्रकार जोड़ते हैं? हम संख्याओं को एक एल्गोरिदम, दी हुई विधि का चरणबद्ध रूप से प्रयोग करते हुए जोड़ते हैं। हम संख्याओं को ये ध्यान रखते हुए लिखते हैं कि एक ही स्थान यानी इकाई, दहाई, सौ इत्यादि के अंक एक ही स्तंभ यानी कॉलम में रहें। उदाहरणार्थ तीन हज़ार नौ सौ छियालीस जमा छह हज़ार पाँच सौ उनासी जमा दो हज़ार पचास को इस तरह लिखते हैं। टी टी एच रिक्त टी एच तीन छः दो एच नौ पाँच शून्य टी चार सात पाँच ओ छः नौ शून्य। फिर हम इकाई वाले स्तंभ की संख्याओं को जोड़ते हैं। यदि आवश्यक हो तो हम एक उचित संख्या को हासिल के रूप में दहाई के स्थान पर ले जाते हैं, जैसे कि इस स्थिति में है। फिर हम इसी प्रकार दहाई के स्तंभ की संख्याओं को जोड़ते हैं और ऐसा आगे चलता रहता है। आप शेष प्रश्न को स्वयं पूर्ण कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में स्पष्टतः समय लगता है। अनेक स्थितियों में हमें उत्तरों को अधिक तीव्रता से ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। उदाहरणार्थ, जब आप किसी मेले या बाजार में कुछ धनराशि लेकर जाते हैं तो आकर्षक वस्तुओं की किस्मों और मात्राओं को देखकर वहाँ आप सोचते हैं कि सभी को खरीद लिया जाए। आपको तुरंत यह निर्णय लेने की आवश्यकता होती है कि आप किन-किन वस्तुओं को खरीद सकते हैं। इसके लिए आपको आवश्यक धनराशि का Akalan करने की आवश्यकता पड़ती है, जो उन वस्तुओं के मूल्यों का योग होती है जिन्हें आप खरीदना चाहते हैं।
किसी विशेष दिन एक व्यापारी को दो स्थानों से धनराशि प्राप्त होनी है। एक स्थान से प्राप्त होने वाली धनराशि तेरह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये है और अन्य स्थान से प्राप्त होने वाली धनराशि छब्बीस हज़ार सात सौ पिचासी रुपये है। उसे शाम तक किसी अन्य व्यक्ति को सैंतीस हज़ार रुपये देने हैं। वो संख्याओं को उनके निकटतम हजारों तक सन्निकटित करता है और तुरंत कच्चा या रफ उत्तर निकाल लेता है। वो खुश हो जाता है कि उसके पास पर्याप्त धनराशि है। क्या आप सोचते हैं कि उसके पास पर्याप्त धनराशि है? क्या आप बिना यथार्थ योग किए ये बता सकते हैं? पृष्ठ 22। शीला और मोहन को अपना मासिक बजट बनाना है। उन्हें परिवहन, स्कूल की आवश्यकताओं, किराने का सामान, दूध और कपड़ों पर होने वाले अपने मासिक व्यय के बारे में भी जानकारी है तथा अन्य नियमित व्ययों की भी जानकारी है। इस महीने में उन्हें घूमने भी जाना है और उपहार भी खरीदने हैं। वे इन सभी पर होने वाले व्ययों का Akalan करते हैं और उन्हें जोड़कर देखते हैं कि जो राशि उनके पास है वो पर्याप्त है या नहीं। क्या वे हजारों तक सन्निकटित करेंगे जैसा कि व्यापारी ने किया था? ऐसी पांच और स्थितियों के बारे में सोचिए और चर्चा कीजिए जहां हमें योग या अंतरों का Akalan करना पड़ता है। क्या हम इन सभी में एक ही स्थान तक सन्निकट मान ज्ञात करते हैं? जब आप संख्याओं के परिणामों का Akalan करते हैं तो उसके लिए कोई निश्चित नियम नहीं है। ये विधि इस पर निर्भर करती है कि परिशुद्धता की वांछित मात्रा कितनी है, Akalan कितनी जल्दी चाहिए तथा सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अनुमानित उत्तर कितना अर्थपूर्ण होगा। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.